हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान और झटपट बनने वाला नाश्ता। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको सारा सामान घर में ही मिल जाएगा। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है। जिस आटे से हम रोटियाँ बनाते हैं ना, बस वही आटा हमें लेना है। और आटे में डाल देंगे मैदा। मैदा मैंने वन फोर्थ कप डाल दिया है। साथ में डाल देंगे नमक। नमक मैंने वन फोर्थ चम्मच डाला है। और मोयन के लिए हम डाल देंगे दो चम्मच तेल। तेल की जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें अजवाइन नहीं डाली है। बस हमें करना क्या है थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक हार्ड डो तैयार कर लेना है। जैसे हम पूड़ी का आटा लगाते हैं ना, बस वैसे ही हमें सख्त आटा लगा लेना है। और ये देखिए मैंने आटा गूंद लिया है और इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। तो चलिए अब हम स्टफिंग बना लेते हैं। दो आलू को उबालकर उसके छिलके निकाल लेना है और उसे कद्दूकस कर लेंगे और आलू को हम डाल देंगे बाउल के अंदर। आप चाहे तो आलू को मैश भी कर सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच, हल्दी पाउडर डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच और साथ में डाल देंगे गरम मसाला वन फोर्थ चम्मच। अमचूर पाउडर डाल देंगे एक चम्मच। अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं और धनिया पाउडर डाल देंगे एक चम्मच। कसूरी मेथी डाल देना है एक बड़ा चम्मच और थोड़ी सी हरी मिर्च काट के डाल देंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसमें डाल देंगे नमक। नमक मैंने वन फोर्थ चम्मच डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल दें। बाइंडिंग के लिए डाल देंगे तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लोर की जगह आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, सभी को अच्छे तरह से मिला लेंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से क्या होता है ना, आलू के अंदर का जो मॉइस्चर है ना, वो कॉर्नफ्लोर सोख लेता है। और ये देखिए मसाला तैयार हो गया है। तो चलिए इसे हम रख देते हैं एक तरफ। आटे को भी हम देख लेते हैं। आप देख सकते हैं आटा अच्छे से सेट हो गया है और सॉफ्ट भी हो चुका है। एक बार हम आटे को अच्छी तरह से गूंद लेंगे। अब हम क्या करेंगे, आटे को दो भागों में डिवाइड कर लेंगे और बस इस तरह से हाथों से गोल गोल घुमाते हुए एक बड़ी सी लोई बना लेना है। लोई के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के हम इसे बेल लेंगे। रोटी हमें ना ज़्यादा मोटी चाहिए और ना ज़्यादा पतली चाहिए। और बस इस तरह से हमें एक बड़ी रोटी बेल लेना है। और आप देख सकते हैं मैंने एक बड़ी सी रोटी बना ली है और इसे मैं एक तरफ रख दूंगी। और अब हम दूसरी रोटी भी इसी तरह से बेल लेंगे।
कोशिश करें कि दोनों रोटियों का साइज़ बराबर हो। अब हमें करना क्या है, आलू का जो मसाला हमने बनाया था ना, बस उसे हमें इस रोटी के ऊपर फैला देना है। बस इस तरह से पूरी रोटी में बराबर से फैला देना है। इसमें हमने कॉर्नफ्लावर डाला है ना, इसलिए आलू का जो मसाला है बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। आप देख सकते हैं मैंने आलू का जो मसाला है ना उसे पूरी तरह से फैला दिया है। और इसके ऊपर रख देंगे हम दूसरी रोटी जो हमने बना के एक तरफ़ रखी थी ना, उसे रख देंगे। और बस इस तरह से हाथों से थोड़ा सा प्रेस दे देंगे और बेलन की हेल्प से इस तरह से हम थोड़ा सा हल्का हल्का बेल लेंगे। इससे क्या होगा ना, दोनों रोटी आपस में अच्छी तरह से चिपक जाएगी। अब हम क्या करेंगे, चाकू की हेल्प से छोटे छोटे पीस में हम काट लेंगे। बस इस तरह से चाकू से काटते हुए धीरे धीरे हम कट कर लेंगे। सभी पीस हमें बराबर से काटना है, कोई छोटा बड़ा नहीं रहना चाहिए। नहीं तो क्या होगा ना कि जो हम फ्लावर बनाएँगे ना, छोटे बड़े बनेंगे, साइज़ एक जैसा नहीं बनेगा। आप देख सकते हैं मैंने सभी स्क्वायर पीस सेम साइज़ में काटे हैं। आप चाहे तो ऐसे ही स्क्वायर पीस काट के तेल में फ्राई कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने सभी पीस काट लिए हैं। तो चलिए अब हम इसके फ्लावर बना लेते हैं। मैंने एक पीस उठा लिया है और अब हम क्या करेंगे, ये जो दो कोने हैं ना, इसे हम आपस में मिला लेंगे। और ये देखिए प्रेस देके इस तरह से दबा देंगे। और अब हमें करना क्या है, ये जो दूसरे दोनों सिरे हैं ना, इसे आपस में हम मिला देंगे और इस तरह से प्रेस कर देंगे। और ये देखिए हमारा फ्लावर एक बनके तैयार हो गया है। तो चलिए एक और मैं आपको बना के दिखाती हूँ। और ये देखिए दो सिरे मैंने लेके चिपका दिए आपस में। और ये जो दो सिरे हैं इसे हम इस तरह से ऊपर लेते हुए चिपका देंगे। और ये देखिए दूसरा फ्लावर भी हमारा तैयार हो गया है। बस इस तरह से हमें सभी फ्लावर बना लेना है। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने सभी फ्लावर बना के तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तेल मैंने पहले से गर्म होने रख दिया था। एक एक करके हम सभी फ्लावर इसके अंदर डाल देंगे। एक बात याद रखें कि हमें नाश्ता डालते टाइम गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए। तेल में हमें इस तरह से पलटते हुए ऊपर नीचे से दोनों तरफ़ से हमें फ्राई कर लेना है क्रिस्पी होने तक। दोस्तों, ये नाश्ता ना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप यकीन मानिए दोस्तों, इसका टेस्ट ना बिल्कुल समोसे के जैसे ही आता है। और ये देखिए हमारा नाश्ता अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसे हम तेल में से निकाल लेंगे और हमें गैस को बंद कर देना है। flower samosa हमारा बनके तैयार हो गया है। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आप इसे चटनी के साथ में, सॉस के साथ में एंजॉय करें। वैसे तो ये samosa हरी चटनी के साथ में ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस नाश्ते को आप एयरटाइट कंटेनर में भर के एक हफ़्ते तक रख सकते हैं। एक बार आप इसे ज़रूर बना के देखें और कैसे बनी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ।